Hello friends, welcome to my channel mobile repair trick. आज की इस video में हम RF crystal के ऊपर बात करने वाले हैं। What is RF crystal. देखिए, इससे पहले हमने एक video और बनाया था जिसमें हमने rtc crystal के बारे में बताया था कि rtc crystal क्या होता है, और इस video में हम RF crystal के ऊपर बात करने वाले हैं।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे youtube channel को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए हमारे लेटेस्ट video के नोटिफिकेशन के लिए।
और आप सभी जानते हैं कि हमारा फ़ोन वायरलेस होता है और मोबाइल के अंदर आरएफ सिग्नल का यूज़ किया जाता है, मतलब रेडियो फ्रिक्वेंसी का यूज़ किया जाता है। इस वजह से हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर जो हमारी नेटवर्क आईसी होती है उसके साथ में एक crystal लगाया जाता है जिसे RF crystal कहते हैं, जो कि 2600 मेगाहर्ट्ज़ का होता है। और यहाँ पर जो आप देख रहे हैं कि ये हमारा वाईफाई का सेक्शन होता है, मतलब जहाँ से वाईफाई, ब्लूटूथ वगैरह, मतलब जिसे हम वायरलेस की आईसी कहते हैं, तो वहाँ पर भी एक crystal लगा होता है। और जो ये crystal होता है, इसका काम जो होता है वो नेटवर्क के अंदर मेगाहर्ट्ज़ जनरेट करने का काम होता है, क्योंकि देखिए जो हमारा वायरलेस टेक्नोलॉजी होती है वो मेगाहर्ट्ज़ पर वर्क करती है। मतलब हमारे जो रेडियो फ्रिक्वेंसी होते हैं वो, जैसे आपने सुना होगा कि जितनी भी सिमें होती हैं वो बैंड से आती हैं, जैसे मतलब जैसे 900 बैंड में, 1800 बैंड में। तो फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग में भी आपने देखा होगा जहाँ पर बैंड सिलेक्शन करके एक सेटिंग आती है जहाँ पर हम 800, 900, 1800, 1900 इस तरह से बैंड सिलेक्ट करते हैं। तो ये जो हमारा बैंड सिलेक्ट होता है उसकी जो कैपेसिटी होती है वो इसी नेटवर्क के, मतलब इसी crystal के ऊपर डिपेंड करती है। क्योंकि जैसे कि हमारा जो मेगाहर्ट्ज़ का ये crystal होता है, मतलब ये जो आप जो ये crystal देख रहे हैं छब्बीस सौ मेगाहर्ट्ज़ का, इसका मतलब ये होता है कि इसमें आप छब्बीस सौ मेगाहर्ट्ज़ तक की सिम को यूज़ कर सकते हैं। मतलब हमारा जो फ़ोन का बैंड सिलेक्शन की जो सेटिंग है उसकी मैक्सिमम लिमिट है छब्बीस सौ, मतलब 2600, और इससे नीचे की ही सिम आप इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लोगों को याद हो तो स्टार्टिंग में जब फ़ोन आना शुरू हुए थे उस समय कुछ फ़ोन ऐसे थे जिसके अंदर एयरटेल की सिम या फिर बीएसएनएल की इस तरह की वो सिम नहीं चलती थी जो 1800 या फिर 1900 बैंड सिलेक्शन पर चलती थी, क्योंकि स्टार्टिंग के कुछ फ़ोन के अंदर 1100 मेगाहर्ट्ज़ का crystal होता था, किसी के अंदर 1600 मेगाहर्ट्ज़ का crystal होता था। उस वजह से उससे ऊपर की सिमें नहीं चलती थी जो 1900 मेगाहर्ट्ज़ या फिर 1800 मेगाहर्ट्ज़ की होती थी। और ज़्यादातर जो जैसे आइडिया की, बीएसएनएल की जो सिम हुआ करती थी, आ, मतलब अभी भी जो सिम है वो 900 मेगाहर्ट्ज़ पर चलती है। वैसे तो आज के टाइम में अब वो दोनों बैंड पर चलती हैं, मतलब 900 मेगाहर्ट्ज़ पर भी चलती हैं और 1800 मेगाहर्ट्ज़ पर भी चलती हैं। लेकिन स्टार्टिंग में जब टेक्नोलॉजी इतनी आगे नहीं बढ़ी थी, जब जिस भी कंपनी को जितना स्पेक्ट्रम मिला होता था, मतलब आपने सुना ही होगा एक जो टू जी स्पेक्ट्रम घोटाला जो एक बार हुआ था, तो उसमें क्या होता है कि जो हमारे कंट्री के अंदर, हर स्टेट के अंदर जो नेटवर्क सर्विसेज देने वाली, मतलब जो वायरलेस सर्विसेज देने वाली कंपनियां होती हैं, उनको 900 मेगाहर्ट्ज़ या फिर 1800 मेगाहर्ट्ज़ का परमिटेड वो मिलता है, मतलब इतनी फ्रीक्वेंसी हाईएस्ट वो यूज़ कर सकते हैं। तो इस वजह से जैसे मैंने एग्जांपल दिया कि जो पहले के पुराने फ़ोन आते थे तो उनके अंदर 1600 मेगाहर्ट्ज़ का ही crystal आता था और उस वजह से जितनी भी जो 1800 या 900 मेगाहर्ट्ज़ की सिम हुआ करती थी वो इसके अंदर नहीं चल पाती थी। और देखिए जो हमारे आरएफ सिग्नल होते हैं वो इस तरह से सेलुलर नेटवर्क का जो बी जैसा, मतलब जो मधुमक्खी का छत्ता होता है उस तरह से आ, जो हमारे मोबाइल के टावर होते हैं उन्हें अरेंज किया जाता है और जिसके थ्रू हमारा नेटवर्क जो होता है वो मेगाहर्ट्ज़ में हमारे फ़ोन में रिसीव होता है। और देखिए जो हमारा crystal होता है सर्किट डायग्राम में उसका सिंबल कुछ इस तरह से होता है। और देखिए ये हमने यहाँ पर आपको स्कीमेटिक का एक इसमें सैंपल भी दिखाया है। देखिए यहाँ पर ये लिखा हुआ है 26 MSZ, मतलब मेगाहर्ट्ज़ का, ये 26 मेगाहर्ट्ज़ का ये crystal है और इसका डिनोटिंग लेटर मोस्टली बी ही होता है या कभी कभार इसमें OSC के नाम से भी इसे दिखाया जाता है। आप सभी ने YouTube पर अब तक जितनी भी वीडियो crystal के ऊपर देखी होगी उसमें ज़्यादातर इस तरह से बताया जाता है कि ये 2600 मेगाहर्ट्ज़ का जो crystal होता है इसमें से 1300 मेगाहर्ट्ज़ सीपीयू के पास होता है और 1300 मेगाहर्ट्ज़ नेटवर्क आईसी के पास होता है। तो देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि ये जो मेगाहर्ट्ज़ है ये हमारी नेटवर्क आईसी की फ्रीक्वेंसी की हाईएस्ट रेंज का उसके अंदर crystal लगा है। और देखिए अगर हमारे फ़ोन के अंदर 2600 मेगाहर्ट्ज़ का crystal लगा है तो उसका मतलब सिर्फ इतना है कि हमारे फ़ोन का जो नेटवर्क की जो कैपेसिटी है वो 2600 मेगाहर्ट्ज़ तक है। और इसमें अगर आप कोई भी सिम चलाते हैं उसका बैंड मतलब जो नेटवर्क सेटिंग होती है अगर वो 2600 मेगाहर्ट्ज़ से कम होगी तभी इस फ़ोन में वो सिम चलेगी, क्योंकि 2600 मेगाहर्ट्ज़ से ज़्यादा होगी तो इसके अंदर नहीं चलेगी। इसमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ये 1300 मेगाहर्ट्ज़ नेटवर्क आईसी यूज़ करती है और 1300 मेगाहर्ट्ज़ सीपीयू, क्योंकि देखिए ये वायरलेस के लिए एक अलग crystal दिया हुआ है जो वायरलेस के सिग्नल को यूज़ करता है, और जो ये आप 2600 मेगाहर्ट्ज़ देख रहे हैं ये हमारे नेटवर्क आईसी के लिए। सीपीयू के अंदर खुद का सर्किट होता है और उसका जो crystal होता है सीपीयू के अंदर ही होता है। सीपीयू के अंदर भी इसका प्रोसेसिंग कंट्रोल का crystal होता है और वो उसी को यूज़ करता है। और देखिए फ़ोन में वैसे crystal और भी बहुत सारे होते हैं, ज़्यादातर दो ही crystal बताए जाते हैं फ़ोन के अंदर, लेकिन मैं आपको इसमें वीडियो में बताऊंगा कि crystal कितने तरह के होते हैं। देखिए ये नोकिया 1100 का पुराना बोर्ड है, अगर आप इसे ध्यान से देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पर 2600 मेगाहर्ट्ज़ का crystal लगा हुआ है, लेकिन उसके जो नेटवर्क आईसी लगी है उसके जस्ट ऊपर ही अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर इस तरह से आपको दो छोटे crystal और दिखेंगे और एक यहाँ पर। देखिए बहुत सी जगह इन कंपोनेंट्स को आ, फिल्टर बताया जाता है कि ये नेटवर्क फिल्टर होते हैं, लेकिन अगर आप सर्किट डायग्राम में देखेंगे तो वहाँ पर इन नेटवर्क, जिन्हें नेटवर्क फिल्टर कहा जाता है, वो भी मेगाहर्ट्ज़ में कम नहीं होते हैं। देखिए यहाँ पर जो राइट वाला है वो नौ सौ बयालीस पॉइंट पाँच मेगापिक्सल का है। वैसे ही यहाँ पर अठारह सौ बयालीस पॉइंट पाँच मेगाहर्ट्ज़ का है और यहाँ पर आप देख सकते हैं 1910 मेगाहर्ट्ज़ का यहाँ पर ये तीन crystal लगे हुए हैं जिन्हें फ़िल्टर कहा जाता है। और इसको प्रूफ करने के लिए मैं आपको स्कीमेटिक यहाँ पर दिखा रहा हूँ। देखिए ये जो आप स्कीमेटिक देख रहे हैं, अगर आप देखेंगे तो ये लाइन डायग्राम में यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो एक यहाँ पर फ़िल्टर लगा हुआ है, देखिए अट्ठारह सौ बयालीस पॉइंट पाँच मेगाहर्ट्ज़ का है, उसके जस्ट ऊपर नौ सौ बयालीस पॉइंट पाँच मेगाहर्ट्ज़ का। और ये नोकिया 1600 का इसकी डायग्राम है। अब मैं आपको 1100 का दिखाऊंगा। ये देखिए नोकिया 1100 का सर्किट डायग्राम है और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं अट्ठारह सौ बयालीस दशमलव पाँच मेगाहर्ट्ज़ यहाँ पर इसमें बताया गया है। और इसके साइड में भी यहाँ पर जो स्कीमेटिक्स में अगर आप देखेंगे तो वो भी लगभग लगभग नौ सौ बयालीस मेगाहर्ट्ज़ के अप्रॉक्सीमेटली है। इसके लिए आप स्कीमेटिक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से डाउनलोड कर सकते हैं। और ये देखिए सर्किट डायग्राम में इनके नंबर भी यहाँ पर दिखाए हुए हैं, Z six zero one, Z six zero two आप देख सकते हैं यहाँ पर Z six zero two, six zero one. और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में स्कीमेटिक्स की डाउनलोड लिंक भी है, नोकिया 1100, नोकिया 1600। तो आप इसमें देख सकते हैं कि जो हमारा मोबाइल के अंदर दो crystal बताए जाते हैं। देखिए कीपैड वाले फ़ोन में एक crystal और जिसमें ब्लूटूथ या वाईफाई होता है उसमें एक crystal, और इस तरह से बताया जाता है कि फ़ोन के अंदर दो ही crystal होते हैं। लेकिन देखिए ऐसा नहीं है, crystal बहुत सारे होते हैं और फ़ोन के अंदर बहुत जगह crystal यूज़ किए जाते हैं जहां पर वायरलेस टेक्नोलॉजी होती है, जैसे रेडियो फ्रीक्वेंसी जो हमारे फ़ोन के सिग्नल होते हैं, वाईफाई, ब्लूटूथ, एनएफसी या इस तरह के और भी कोई वायरलेस, जितनी भी वायरलेस टेक्नोलॉजी होती है उनमें कहीं ना कहीं crystal यूज़ ज़रूर होता है, 101% यूज़ होता है। और ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है कि उसके अंदर सिर्फ दो हो, इसके अंदर ज़्यादा क्रिस्टल्स होते हैं। फ्रेंड्स, मैंने पहले की भी बहुत सारी वीडियो में एक बात आप सबको बहुत बार कही कि हमारे यूट्यूब चैनल पर जब भी हम कोई वीडियो बनाते हैं वो हमेशा हम ए से जेड तक बनाते हैं, मतलब उसके अंदर आपको पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देते हैं। ऐसा नहीं कि हम इनकम्प्लीट दें या आज के समय से के हिसाब से आपको बताएं। जब भी हम हमारे YouTube चैनल पर किसी भी टॉपिक के ऊपर अगर वीडियो बनाते हैं तो पूरा उसका आपको कंप्लीट नॉलेज, जब से वो चीज़ स्टार्ट हुई और किस तरह से वो आज के समय तक आई, इन सभी समय को ध्यान में रखते हुए एक्सपीरियंस के लिए और एक कंप्लीट लर्निंग के लिए हम इस तरह के डिटेल और डीप लेवल के नॉलेजेबल वीडियो बनाते हैं, ताकि आप इसे बहुत अच्छे से समझ सके, जान सके और मोबाइल रिपेयरिंग की हार्डवेयर फील्ड में एक कंप्लीट टेक्नीशियन बनने के लिए हमें इन सभी चीज़ों की जानकारी होना चाहिए, तभी हम एक अच्छे टेक्नीशियन बन सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह की नॉलेजेबल वीडियो हम हमारे वैल्यूएबल व्यूअर्स के लिए बनाते रहते हैं। Thanks for watching.